अग एक साल से भारतिय जनता पार्टि चिला चिला के कह रही है कि दिली में कोई शराब घुटाला हो गया और देश की जो भी सबसे बड़ी से बड़ी जांच एजिंसियां हैं वो अपना सारा काम धंदा छोड़के शराब घुटाले की जांच में लगी हुई हैं तो मैं समझता हूँ कि उनको अब तक तो शराब घोटाले के सब कुछ मिली गया होगा, सारा पैसा भी मिल गया होगा, सब कुछ मिल गया होगा तो पहले दो-तीन मिनिट में इसी पे चर्चा करना चाहूंगा कि शराब घोटाले में जाच एजनसियों कैसी जाच कर रही है क्या मिला अभी तक इसमें मनीज सिसोधिया जी जो की फिनैंस मिनिस्टर थे डेप्टी चीफ मिनिस्टर थे उनके उपर सबसे बड़ा आरोप एडी ने और सीबियाई ने लगाया है कि मनीज सिसोधिया जीने अपने चौदा फोन तोड़ दिये तो इन्होंने सबूत खतम करने की कोशिश की ये सारी जाच वाच करने के बाद इन एजनसीज ने मनीज सिसोधिया पर आरोप लगाया है कि चौदा फोन तोड़ दिये ये एडी की चार्ट शीट है एडी का डॉक्युमेंट है जिसमें इन्होंने ये चौदा फोन का IMEI नंबर लिखा हुआ है कि ये वो चौदा फोन है जो मनीज सिसोधिया के थे और जो मनीज सिसोधिया ने इन फोनों को डिस्ट्रेक्ट कर दिया ये एडी के डॉक्युमेंट में है इसी के बाद एडी की सीजर मेमू है इडी कुछ भी सीज करता है तो इसको मेमू इन चौदा में से एडी खुदी कहरी है सीजर मेमू की चार फोन हमारे पास हैं ये इनका सीजर मेमू है इंपाउंडिंग ओर्डर 18 मार्च 2023 का और इंपाउंडिंग ओर्डर 5 जनवरी 2023 का चार फोन उसमें से इनके पास हैं और एक CBI का ये डॉक्यूमेंट है एक फोन CBI के पास है तो 14 में से 5 फोन तो इनके अपने पास ही है जो कह रहे हैं कि मनी से सोधिया ने तोड़ दिये उन 14 में से 5 फोन ED और CBI के कबजे में हैं बाकी 9 फोन तो जब इन्होंने ये आरोप लगाया हम तो छोटे लोग हैं हमारे पास इतने साधन नी थे लेकिन फिर भी अपने सीमित साधनों से पिछले महीने डेड़ महीने में हमें भी थोड़ी जाच करी तो पतला चला बाकी mostly फोन एक आद को छोड़के वो भी पता च नहीं है कोई नव कोई इस्तेमाल कर रहा है वो मनीश जी के फोन नहीं है वो कोई नव कोई इस्तेमाल कर रहा है वो फोन जिन्दा है और ये फैक्ट की ये फोन जिन्दा है ये ED को भी पता है और ये CBI को भी पता है सो E.D. ने और C.B.I. ने जूटा जूट बोलके ओत पे एफिडेविट पे कोट को गुमराह किया और जूटा सबूत उन्होंने कोट के सामने पेश किया क्योंकि सच तो कुछ मिला नहीं कुछ था ही नहीं शराब घुटाला कुछ है ही नहीं तो निकाल ही क्या तो उन्होंने जूट बोलके मने सिसोदिया को फसाने की कोशिश की कोट को जूट बोला अब ये रोज किसी ना किसी को पकड़ लेते हैं किसी ना इसको गिरफ़तार कर लिया ये कर लिया एक कोई चंदन रेड़ी और उनको टॉर्चर करकरके धंकियां दे दे के mentally टॉर्चर करके, physically टॉर्चर करके, third degree करके उनसे केजरीवाल का नाम ले लो, मनी सिसोधिया का नाम ले लो उनको फसाओ, उनको किया जा रहा है कोई चंदन रेड़ी हैं, हम तो जानते भी नहीं है कौन है चंदन रेड़ी को इतना मारा, इतना मारा यह उसकी medical report है चंदन रेड़ी की medical report में लिखा है patient has alleged trauma to both ears and face by ED officers on 16th September 2022 and 17th September 2022 patient ने दोनों कानों पे और face पे ED officers के द्वारा पिटाई हुई 16th September और 17th September को ऐसा कहा patient complaining of यह है कि सुनाई नहीं दे रहा और jaw pain on opening mouth और investigation पे पता चला right ear mild to moderate mixed hearing loss left ear severe to profound mixed hearing loss उसके कान के परदे फट गए उसको सुनाई नहीं दे रहा ऐसा चंदन रेड़ी से ED क्या उगलवाने की कोशिश कर रही थी उसको क्या कहने का दबाव डाला जा रहा था कि उसकी इतनी वापस ले लिया अगले दिन उस दिन तो उनसे कुछ लिखवा लिया कहीं साइन करा लिया लेकिन उसके दो चार दिन बाद उन्होंने कोट में बयान दिया कि मुझे टॉर्चर करके बयान लिया गया समीर महंद्रू से टॉर्चर करके बयान लिया गया उन्होंने अपना बयान वापस ले लिया मनस्विनी से टॉर्चर करके बयान लिया गया उन्होंने अपना बयान वापस ले लिया भूशन बेलगवी से टॉर्चर करके ये पांच नाम तो मेरे पास ही हैं पता नहीं ऐसे कितने लोग हैं जिन लोगों को टॉर्चर करकर के बयान लिये गए ये हो क्या रहा है एक के बाद एक, एक के बाद एक, एक के बाद एक जितने लोगों को ये बुला रहे हैं, सब को मारते हैं, पीटते हैं, टॉर्चर करते हैं, एक ऐसा व्यक्ति है, जिसे एक कमरे में उस व्यक्ति को बिठा रखा था, दूसरे कमरे में उसकी वाइफ को और उसके पिता जी को बिठा लिया, और उसको बोलते हैं कि या तो इस का पतनी को और तेरे पिता जी को भी जेल भीज रहे हैं। ये चल क्या रहा है। मैं प्रधान मंतरी जी से पूछना चाता हूँ ये चल क्या रहा है। ये जाच चल रही है इन लोगों के एक व्यक्तिय है उसके वकील ने कोट में ख़ड़े हो कि कहा कि हमारे मुवक्किल के मेरे मुवक्की के detawe डाला जा रहा है कि दिल्ली के पॉलिटिशन का कोट के अंडर खड़े हो कि उसने बोला के बाद ये आरोप लगाते हैं कि 100 करोड रुपए की रिश्वत ली गई और दी गई वो 100 करोड रुपया कहा है एक नया पैसा एक नया पैसा कहा है वो 100 करोड रुपया सब इतनी 400 से ज़्यादा रेड हो चुकी है मनीश सोधिया जी के घर पे रेड हो गई इतने सारे दूसरे लोगो पैसा मिल है कहां एक नया पैसा नहीं मिला 100 करोड रुपय का ना कोई ज्वेलरी मिली ना कोई मनीश जी के घर पे गद्दे भी फाड दिया इन्होंने उनके गा जी ओधाल उयजी गोअ के हमारे जितने वेंडर्स ते जिंसे हमने काम कराया था सारे वेंडर्स पे रेड मार चुकिये लोग सारे वेन्डर्स को इंगीरफतार करकर के स्टेट्मेंट ले चुके वहां कुछ नहीं मिला सारी पेअश Euhर्ण हो इ होगी अश्यहाँ आजerte इस प्रेश कोंफरेंस में कहह रहा हूं के 14 सिटंबर को शाम को शाम को साथ बजे में मैंने नरेंद्र मोदी को एक हजार करोड रुपए दिये थे, कर लो गिरफतार उनको, ऐसे तो कोई भी इस देश में खड़ा होगे, कुछ भी कह देगा, मैं कह रहा हूँ कि नरेंद्र मोदी को 17 सिदंबर की शाम को 7 बजे मैंने 1000 करोड रुपए दिये थे, गिरफतार करोगे इस बेसे इस पर नरेंद्र मोदी को, भई मेरे पास कुछ सबूत तो हो कहने का, कोई तो मैं कहूंगा भी मेरे पास ये सबूत है, मैंने दिये थे, ऐसे ही कोई कुछ भी खड़ा होके कहा देगा, और गिरफतार कर लोगे, 100 करोड रुपए दिये, 100 करोड रुपए दिये, गोवा चला, अरे कहा है सबूत, कोई सबूत निया, ये पॉलिसी इतनी शांदार पॉलिसी थी, ट्रांस्परेंट पॉलिसी थी, जो भरष्टाचार खतम कर देती, पूरे के पूरे शराब सेक्टर में, ये इस बात से साबित होता है, कि ये policy जब पंजाब में लागू की गई, पूरी copy-paste policy है, जब पंजाब में लागू की गई, तो इस policy से 50% revenue एक साल के अंदर बढ़ गया, 50% revenue, दिल्ली के अंदर इन्होंने लागू करने दी, पंजाब के अंदर इनकी चली नहीं, क्योंकि पंजाब एक full state है, तो मैं मोधी जी को कहना चाहता हूँ, मोधी जी, अगर केजरी वाल भ्रष्टाचारी है, तो फिर इस दुनिया के अंदर कोई इमानदार नहीं है, मुद्दा भ्रष्टाचार है यह नहीं, मुद्दा भ्रष्टाचार की जाच है यह नहीं, मुद्दा शराब घोटाला है यह नहीं, ऐसा शक्स देश का प्रधान मंत्री जो सर से लेके पैर तक भरष्टाचार के अंदर डूबा हुआ है उसके लिए भरष्टाचार मुद्दा कैसे हो सकता है पिछले मार्च के आखरी हफते के अंदर मैंने इतने सारे असेंबली के अंदर इतने सारे गिनाए थे ब्रष्टाचार जो इन्होंने की है इतने ब्रष्टाचार गिनाए थे इन्होंने तो मेरे को तब ही कह दिया था उस दिन जिस दिन असम्बली में मैंने स्पीच दी थी शाम को संजे सिंग का मेसेज आया है कि अर्विन जी अब अगला नंबर आपका है कल सत्यपाल मलिक जी ने एक इंटरव्यू दिया मैं वो सुन रहा था सत्यपाल मलिक जी ने कहा मोदी जी को भरष्टाचार से कोई परहेज नहीं है यह मैं तो नहीं कह रहा हूँ यह तो उनके अपने गवर्नर कह रहे हैं सत्यपाल मलिक जी कौन है सत्यपाल मलिक जी मोदी जी के बहुत खास लोगों में गिने जाते थे उन्हें पहले उन्हें जम् мु कश्मीर का governor बनाया फिर उन्हें गोआ का governor बनाया फिर उन्हें मिजुर मेगाले का governor बनाया उन्होंने कहा कि मेरे जो interaction हुए मोदी जी के साथ उसमें पता चलाया कि मोदी जी को भrष्टाचार से किसी तरह का परहिज नहीं है उसी interview में उन्होंने कहा कि इन लोगों के कुछ मुख्यमंत्री हैं जो भष्टाचार करते हैं खूप पैसे कठे करते हैं लेकिन वो सारा पैसा मुख्यमंत्री अपने पास नहीं रखते वो पैसा उपर भेजते हैं और वहां से वो पैसा उनकी दोस्त की कंपनियों के अंदर इन्वेस्ट होता है। मैंने भी तो इसी तरह का कुछ कहा था अपने उसमें। तो चलो मेरी बात तो नहीं मानी है। अब तो गवर्नर इनके अपने गवर्नर कह रहे हैं। तो ऐसा व्यक्ति जो इतना भ्रष्टाचार कर रहा है उसके लिए भ्रष्टाचार मुद्दा हो इ है। तो फिर यह आम आदमी पार्टी के पीछे क्यों पढ़े हैं। 75 साल के भारत के इतिहास में किसी एक पार्टी को इतनी बुरी तरह से टार्गेट नहीं किया गया जिस तरह से आम आदमी पार्टी को यह लोग टार्गेट कर रहे हैं। नंबर तू को गिरफतार कर लिय नमबर थ्री को गिरफ्तार कर लिया और उनको गिरफ्तार करने का तो मकसद इनका यही था कि मेरे मेरी गर्दन तक पहुचना तो अब यह मेरे पीछे पढ़े हैं मुझ तक पहुचने की कोशिश कर रहा हैं किसी पार्टी को इस तरह से नहीं टार्गेट किया गया जिस तरह से आम आदमी पार्टी को टार्गेट किया गया उसका एक कारण है वो कारण है कि 75 साल के बाद आम आदमी पार्टी ने इस देश को एक ऐसी उमीद दी है जो कि कोई पार्टी नहीं देपाई गुजरात के अंदर 30 साल से बीजेपी की सरकार है उसमें 12 साल प्रधान मंतरी मोदी जी खुद वहाँ पे मुख्य मंतरी रहे 30 साल के अंदर ये एक सरकारी स्कूल ठीक नहीं कर पाए एक भी एक भी सरकारी स्कूल ठीक नहीं कर पाए जब मोदी जी को फोटो खिचवाने के लिए सरकारी स्कूल में जाना था तो एक temporary class एक टेंट के अंदर temporary class बनानी पड़ी इनको फोटो खिचवाने के लिए फोटो खिचवाने लाइक सरकारी स्कूल भी नहीं बना पाए और पांच साल के अंदर दिल्ली के हमने सारे सरकारी स्कूलों का काया कल्प कर दिया पांच साल के अंदर हमने सारे सरकारी स्कूल ठीक कर दिये इस देश के लोगों को आम आदमी पार्टी ने एक उमीद दी है कि केवल आम आदमी पार्टी उनकी गरीबी दूर कर सकती है उनको शिक्षित कर सकती है उनके बच्चों को रोजगार दे सकती है आम आदमी पार्टी ने इस देश के लोगों को उमीद दी है प्रिधान मंत्री जी उस उमीद को कुचलना चाहते हैं प्रिधान मंत्री जी नहीं चाहते कि वो उमीद आगे बढ़े क्योंकि अभी तक इन सारी पार्टियों को कि मिलके जो लूट चल रही थी अगर इनको स्कूल बनवाने पढ़ गए इनको अस्पताल बनवाने पढ़ गए तो उनको लूटने के लिए पैसे नहीं बचेगा तो कल इन्होंने मेरे को बुलाया है मैं जाओंगा कल CBI में और मैं फिर से अंतमी यह कहना चाहता हूँ कि प्रिधान मंत्री जी अगर केजरी वाल चवूर है केजरी वाल भ्रष्टाचारी है तो इस दुनिया में कोई मानदार नहीं है जा आपको आशनका एकिकल जवाब तुस्ताचे जैनी तो गिरफ्तारी वकरती आपकी पंड़े का दिने है जापको आपको आपको..